है एलो इस्टुडेंट्स कैसे आप लोग आई होप आप सभी अच्छे होंगे बेटा जैसे कि पिछली वीडियो में हम लोग कनकेव मिरर में इमेश फॉर्मेशन पड़ेंगे और आज की वीडियो में हम लोग Convex Mirror में पढ़ेंगे Convex Mirror यानि कि उत्तल दर्पड में प्रद्विम का बनना सीखेंगे और उतल दरपड में प्रद्विम का बनना, वो हम लोग पहले वीडियो में पढ़ चुके हैं, अगर किसी ने न पढ़ा हो तो वो जाके देख ले, प्लेलिस्ट में वीडियो पढ़े हुए हैं, तो चलिए बेटा, टाइम को विनावेस्ट किये हुए, आज की क्लास सुरू क करते हैं, उतल दरपड में प्रद्विम का बनना, तो सबसे पहले हमने बताया कि कोई प्रद्विम भी बनाना हो, तो पहले तो हम उसका दरपड बना लेते हैं, दरपड बनाएंगे, उतल दरपड कौन सा दरपड होता है, कंक्यों कन्वेक्स मिरर कौन सा मिरर होता है, ऐसा सीर्फेस और फंथा पाईर जिसका इंत्र भाग लिए किया गया हो उसें उत्तले निबर बोलते हैं यह हमारा उत्तले पर बन गया यह से हमारी मूख्य म誓ं छली गे रिन्सपल अक्षिस यह हमारा थे इधर हमारा focus होगा और इधर center of curvature होगा क्योंकि यह जिस गोले से काट के बनाए गया इसका केंडर की ओर होगा ना ऐसे बना है गोला ऐसे था हमारा केंडर इसका इधर है अब जब हमने इनको काट दिया तो इसका केंडर कि इधर आएगा इस तरफ आएगा अगर दरपड ऐसा बना होता तो केंडर इधर आता तो इधर इसमें focus दूरे और center of curvature focal length focal length center of curvature इधर साइड होते हैं और फिर यह हमारा पोल हो गया यह focus हो गया यह center of curvature हो गया अगली condition image बनने के लिए सबसे जरूरी बात क्या होती है image बनने के लिए सबसे जरूरी बात क्या होती है हमें object given होना चाहिए object given होना चाहिए जैसे कि ओतल दरपड में object given होने की 6 condition होती थी लेकिन यहाँ पे 6 कंडिशन नहीं होती, केवल 2 कंडिशन होती है कौन कौन सी, पहली कंडिशन जब वस्तु हमें दिखाई न दे रही हो जब वस्तु हमें दिखाई ही न दे दिखाई ही न दे तो कहां होगी, अनन्त पे होगी तो पहली condition कौन सी जब वस्तु अनन्द पे रखी हो और दूसरी condition जब वस्तु हमें दिखाई देने लगे यानि कि जब हमें वस्तु दिखाई देगी इसका मतलब वस्तु अनन्द से और पहले आजाएगी अनन्त से और पहले आएगी तो कहा जाएगी पोल और अनन्त के बीच में तो पहली कंडिशन जब वस्तु अनन्त पे रखी हो और दूसरी कंडिशन जब वस्तु द्रू और अनन्त के बीच में रखी हो उत्तल दरपड में किवल यही दो कंडिशन होती है चलिए देखते हैं तो मान लीजे यहां पर अनंत कहीं पर बस्तु रखी हुई है हमको दिख नहीं रहा जब दिख नहीं रहा तो हम बस्तु दिखाएंगे भी नहीं और हमने बताया था समानतर रेखाएं अनंत से आती हैं अनन्द से कैसी रेखाए आती है समानतर रेखाए इंफिंटी से कैसी लाइन्स आती है पैरलल लाइन्स आती है तो अनन्द पर कोई वस्त रखे तो वहां से कैसी लाइन्स आएंगी पैरलल लाइन्स आएंगी तो यह हमाई पैरलल लाइन आ रही है पैरलल लाइन आ रही है द सब्हक्त करें तो इधर हैं यानि कि यह लाइन इधर आंगी यह सब्सक्राओं कि नहीं लोगा और वहां और यह reflected line होती है reflected line यह है परवर्तित की रड़ है परवर्तित की रड़ को भी पीछे की और बढ़ा दिया जाता है तो फोकस पे मिल जाती है दूसरी पैरलल लाइन आई दूसरी समांतर की रड़ आई वो भी टकरा के ऐसे चली गई वो भी टकरा के ऐसे चली गई टकरा की धर क्यों चली गई क्योंकि इसमें अंदर की तरफ पेंट है तो लाइट से उधर नहीं जाए पाएगी लेकिन यह जाती हुई प्रतीत होगी इसको भी हम पीछे की और बढ़ाएंगे ऐसे तो यह भी जाके फोकस में मिल जाएगी अब जाएंगे की जब वस्तो वेन और याव जेक्ट हैृ वयन और जाएग्ट ग hitμε है इनपिनिटी है अचने कि घजब वस्त कहां पे हो अनन्त सांथ क्या अनंत पे हो अनंत से लक्त नहीं रहे हैं तो उसका प्रद्वयूं कहां पे बनेगा फोंकस पे होनेगा तो तो क्या लिखें पोजीशन ओफ इमेज पोजीशन ओफ इमेज एट फोकस फोकस पर प्रद्विम कहां पर बन रहा है उत्तल दैरपड में प्रद्विम अगर वस तो अनन्द पर रखे हो तो प्रद्विम पर बन पर नहीं तो कि आभाषी और मैं ने बताया था यहीं इमेज प्रींश पले से ऊपर की तरब लेगा कैसा उब है मैं से इकिड़ा इर्क्ट सेधा और कैसा बना है? कितना बड़ा बना है? बहुत ही छोटा बना है वेरी डिमिनाइज्ड बहुत छोटा बहुत छोटा बहुत छोटा बना है यह हमाई कंडीशन हो गई पहली कंडीशन के लिए हमने में स्फॉर्मेशन कर दिया दूसरी कंडीशन क्या है? जब वस्तु हमें दिखाई देने लगे यानि कि जब वस्तु अनंत और द्रू के बीच में आ जाए जब वस्तु अनंत और कहां जाए? द्रू के बीच में उत्तल दरपड में ज़्यादा दिक्कत नहीं होती इसमें क्यों दो ही कंडीशन होती हैं उतल दरपड में 6 कंडीशन होती हैं क्योंकि उसमें फोकस और सेंटर आफ करवेचर इधर की तरफ होता है इस वज़े से उसमें 6 कंडीशन बन जाती हैं और उतल दरपड में इमेज फार्मेशन पिछली वीडियो में पढ़ाया गया है जिसने ना पढ़ा हो पढ़ ले जब बस तो अनन्त और ध्रू के बीच में रखी हो तो इसमें हम क्या करेंगे सबसे पहले तो कंक्यो मिरर बनाएंगे कंक्यो मिरर नहीं कंवेक्स मिरर बनाएंगे क्यों कंवेक्स मिरर की बात कर रहे हैं ना हम लोग उत्तल दरपड की कर्वेक्स मिरर को क्या बोलते हैं इंदी में उत्तल दरपड पेंट कर दिया इन्वार्ट सर्फेस में यहां से हम प्रिंस्पल एक्सिस ले गए यह हमारा पोल है यह फोकस दूरी है यह सेंटर ओफ करवेचर है इतना तो चाहिए जो इमेज बनानी हूँ इतना हम अपने आप कर लेंगे उसके बाद आपजेक्ट रखेंगे यह आपजेक्ट है आपजेक्ट का नाव हमने दे दिया और आपजेक्ट अब हमें दिखाई देगी तो यानि कि यह कहां पर अनन्त और द्रू के बीच में रखी है अनन्त और द्रू के बीच में आपजेक्ट रखा हुआ है तो इससे एक पैरलल लाइन जाएगी और पैरलल लाइन जाती है तो वो कहां से जाएगी फोकस से जाती लेकिन यहां पे paint है तो parallel line इधर नहीं जा पाएगी यहां से टक्रा के ऐसे वापस लॉट जाएगी इसको फिर हम dash dash करके पीछे की और बढ़ा देंगे जब हम पीछे की और बढ़ाएंगे तो focus पे cut करेगी और दूसरा नियम हमने क्या बताया था पहला नियम यह सारे नियम आतल दरपड में जब प्रद्विंबनने एक नियम बताया गया है वहाँ पर सब बताया गया है जब प्रकास किरण मुख्यच के समानतर जाती है तो फोकस से होकर जाती है और जब प्रकास किरण फोकस से होकर जाती है तो परावरतन के पश्चाद मुख्यच के समानतर हो जाती है यह दूसरा नियम था तो यहां पर प्रकास किरण डाइरेक्ट फोकस से तो जा नहीं पाए से ही वापस लोट जाती है यानि कि अब प्रकास किरण को हम को कहां से ले जाना पड़ेगा वक्रता के इंडर से दूसरी प्रकास किरण को ब्लू मारकर से दिखाते हैं यह दूसरी प्रकास किरण को वकृता केन से दिखाए ये ऐसे जा रही थी और यहां से टकरा के फिर इसी मार्ग में वापस लोड़ गए ये दूने एक दूसरे को कहां कट कर रही है इस जगह पे तो यहीं पे इनका इमेज बन जाएगा इमेज बन गया इमेज कहां पे बन रहा है फोकस फोकस और पोल के बीच में बन रहा है यानि कि जब बस तू अनंत और दू के बीच में रखी हो तो उसका प्रद्विम कहां बनता है दू और फोकस के बीच में बनता है लिख लो पोजीशन ओफ इमेज पोजीशन ओफ इमेज image कहां पर बना है focus और ध्रू के बीच में between focus and pole focus और focus और focus और ध्रू के बीच focus और ध्रू के बीच में बना है कैसा बना है बस तू प्रिंसिपल एक्सिस के उपर रखी है image principle एक्सिस के उपर बन रहा है यानि की erect बन रहा है erect मतलब क्या होता है सीधा बन रहा है और light ray real में एक दूसरे को cut नहीं कर रही है cut करती हुई appear हो रही है तो image कैसा बनेगा virtual बनेगा अभासी अभासी बनेगा और कैसा बनेगा virtual बन रहा है erect बन रहा है और object इतनी बड़ी थी image इतना बड़ा बन रहा है यानि कि image कैसा बन रहा है डिमिनाइज्ड बन रहा है, छोटा बन रहा है, कैसा बन रहा है, छोटा बन रहा है, तो उत्तल धरपड में प्रद्विम बनने की केवल दो कंडिशन होती ही, कौन-कौन सी, जब वस्तु अनन पे रखी हो, और दूसरे जब वस्तु अनन पे रखी हो, जब वस्तु अनन पे तो उसका image पे बनेगे việc बहुत छोटा बनेगे सीधा बनेगा और अभासी बनेगा उत्तल डरपड में हमेशा आभासी प्रद्बिम में तब बनता है वह होती है जब वाश्विक प्रद्बिम में और इस में वर्चूअल से बनता है जब अन्नथओं बनता है सीधा और उल्टा बनने क्या बता है मैंने कि अगर वस्तू प्रिंस्पल एक्सिस के उपर रखें इमेज भी प्रिंस्पल एक्सिस के उपर बनेगा तो सीधा बनेगा वस्त उपर रखें इमेज नीचे बन रहें तो इमेज कैसे बनेगी उल्टा बनेगी और हमको दिख भी रहा है कि ये वस्त इतनी बड़ी है इमेज इतनी बड़ी बनी यानि कि छोटी बन रही है छोटी बन रही है तो उत्तल दरपड में प्रद्विम बनने की यही दो कंडिशन होती है साइन कन्वेंशन फॉर रिफ्लेक्शन बाई स्पेरिकर मिलर गोली दरपडों दोरा परवर्तन के लिए चिन परिपाटी यानि कि जब गोली दरपड यानि उत्तल दरपड से रिफ्लेक्शन होता है तो उसके लिए हम सिंबल कौन से लेते हैं प्लस में लेते हैं कि माइनस में लेते भाई दूरी है वस्तुप से दूरी प्रद्विम से दूरी रहती है तो उनको हम प्लस में लेंगे कि माइनस में लेंगे ये चीज़ देखते हैं चलिए देखते हैं तो गोली दरपड़ कितने प्रकार के होते हैं गोली दरपड़ दो लोगतल डर्पढद पहला उत्तल डर्पढद यह पहला राज ओतल दर्पढद आज तर दर्पढद ओतल दर्पढद को इंग्लिस में क्या बोलते हैं कंखेयो मिरर इस तरह में पहचान लेंगे जैसे कंकेओं केओं में आऊ आ रहा है और ऑउतल में भी आओ आ रहा रहा है तो कंकेओं केओं को-2 क्या बोलेंगे अउतल दरपड कंकेओं मिल हंदी में क्या बो दरपड़ कन्वेक्ष कन्वेक्ष मिरर और कन्वेक्ष में x आ रहा है इसमें nd export आ रहा है कि त्धां हो जाता है डबल्त आधाता पूराता अर्लब पोलने में दिक्कत होती है और Convex X तो X से हम डबलता को रिलेट कर लेंगे यानि कि Convex में X आ रहा है तो यह कौन सा दरपड होगा उत्तल दरपड और कंकेव में A B आ रहा है इसमें आव आ रहा है तो यह को क्लियर रखना है माइंड में छोटी सी ट्रिक से इसमें एवी है इसमें आउ है तो यह कौन सा होगा और तल आपने दोनों में से एक भी याद कर लिया एक भी समझ लिया तो दूसरा आटोमेटिक पता चल जाएगा अब ओतल दरपड बनाते हैं ओतल दरपड क्या होता है ऐसा मिरर हमने बताया था ओतल दरपड क्या होता क्यों है क्यों मतलब गुफा ऐसा दरपड जिसके बाहरी पार्ट में पेंट हो बाहरी पार्ट में पेंट हो या उबरे हुए भाग में पेंट हो और क्यों क्यों यानि क का पार्ट हमारा reflecting एरिया हो reflecting एरिया क्या होता है परावरतक परेष्ट यह क्या है मारा पॉल है फोकस दूरी है कर दिद्जा फोकस ही तो इसमें क्या होगा हम स और 3 minus कैसे लेते हैं मान लीजेए यहां पर कहिं पर हमारा object रखा रुआ है यहां पर कहिं पयमारा object रखा हुआ है इससे प्रकास किरड् ऐसे या रही है ऐसे प्रकास किरड् लाइट आप्तित किरण और जो दूरी आप्तित किरण की ओर ली जाती है या जो दूरी धुरू से वस्तु की तरफ ना पी जाती है जो दूरी धुरू से वस्तु की तरफ मतलब उल्टा धुरू से उल्टा ना पी जाती है वो माइनस में होती है जो दूरी ध्रू से बाहर की और ध्रू इधर है और हम बाहर की और नाप रहे हैं जैसे ये ध्रू है और फोकस ध्रू से फोकस के बीच की दूरी फोकस दूरी होती है एफ तो एफ काहे में होगी माइनस में होगी माइनस में क्यों होगी क्योंकि हम ध्र केंद के 20 की दूरी को क्या बोलते हैं वक्तात रिज्जा बोलते हैं तो वक्तात रिज्जा काहे में रहेगी माइनस में रहेगी माइनस में रहेगी और यहां पर आपजेक्ट रखा हुआ है द्रू से वस्तु की दूरी को हम क्या बोलते हैं द्रू से वस्तु की दूरी को हम क लोग जा रहे ही तो यह भी माइनस में रहेगी कि कि या निकी रूसे दूर जाने पर दूते इधर जाने पर पो past यो दूरी पड़ती हैं उनको माइनस में लेते हैं उनको काये में पलंस में होगी दूकि तरफ आने फे इधर से दूर जाने से मनली जाएगो जब दूर फोकस नापते हैं फोकल लें तो हमने से लोग से फोकस के बीचिद्ध दूरी दूरी कि सारी दूरी यह हम नाप से नापि जाते डूर को यानि दुरू हमारा क्या है एम है दुरू हमारा क्या है गोल है जब हम अपने लच्छ की ओर बढ़ते हैं लच्छ की ओर जा रहे होते हैं तो यानि कि हम धनात्मक दिसा में जा रहे हैं जब हम अपने लच्छ की ओर जा रहे हैं तो यानि कि धनात्मक दिसा हम जा रहे हैं जै यानि कि आप धनात्मक दिशा की ओर जा रहे हैं धनात्मक हैं पॉस्ट्यू हैं लेकिन अगर आप पढ़ाई नहीं कर रहे हैं फ्री फायर खेल रहे हैं या कुछ भी खेल रहे हैं तो यानि कि आप अपने गोल से दूर हट रहे हैं आप निगेटिव हो रहे हैं यानि कि जब दूर होता है जब आप गोल से दूर हो रहे हैं तो कैसे हो रहे हैं निगेटिव हो रहे हैं जब आप अपने गोल की तरफ बढ़ रहे हैं पढ़ाई कर रहे हैं तो कैसे हो रहे हैं पॉश्ट्य हो रहे हैं और अगर जो दूरियां दरपड़ से मुख्य अच्छे से ऊपर की और ना पी जाती है वो प्लस मिली जाती है भाई अगर आप अभी अभी आपको क्यों एक चैप्टर आता है कल दूसरा चैप्टर भी आने लगेगा धीरे-धीरे पूरा जाएगा और सारा आपको आ रहा है तब भी आने कि आप ब्रोथ करना है आप उपर की और बढ़ नहीं कि प्लस हो रहा है तो प्रिंसपल एक्सिस से नीचे की दूरी काहे में आपेंगे माइनस में आपेंगे मान लीजे अभी आपको दो डिफनीशन याद है तिन चार दिन ना पढ़ो तो वो दोनों भी नहीं याद रहेंगे सब भूल जाओगे तो तब क्या होगा यानि कि आप निगेटिव हो गया आपका लेवल कम हो गया ग्रोथ नहीं हुई ग्रोथ नहीं हुई तो आप कम हो गया निगेटिव हो गया यानि प्रिंस्पल एक्सिस से उपर जाने कि धनात्मक प्रिंस्पल एक्सिस से नीचे आने पर निगेटिव यह रिडात्मक द्रू की और आने पर अपने लच्छी की और आने पर धनात्मक अपने लच्छी के अपने लच्छी से दूर जाने पर रिडात्मक यानि कि ओतल दरपड में कंक्यो मिरर में कंक्यो मिरर में कंक्यो मिरर में फोकस लेंद फोकल लेंद कहें में होती है फोकल लेंद कहें में होती है माइनस में होती है फोकल लेंद कहें में होगी माइनस में होगी फोकस दूरी की कुछ मांदे दिया जाएगा जैसे कह दिया ओतल दरपड की फोकस दूरी 10 cm है और ओतल दरपड कहा है तो 10 नहीं कौन सी 10 माइनस की 10 है ओतल दरपड की फोकस दूरी काहे में नापी जाती है माइनस में नापी जाती है और ओतल दरपड में वक्तत त्रिज्य काहे में नापी जाती है रेडियस ओफ करवेचर ये भी माइनस में नापी जाएगी यानि कि क्या वक्रता त्रिज्या वक्रता त्रिज्या कहे में नापी जाएगी माइनस में नापी जाएगी इसे हम क्या कहेंगे फोकस दूरी और वस्तु की दूरी कहे में नापी गई है डिस्टेंस ऑब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कहें ऑब्जेक्ट डिस्टेंस ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कहें में ना पी जाएगी ये भी माइनस में ना पी जाएगी अब बात आई इमेज डिस्टेंस की अब बात कहें कि आई इमेज डिस्टेंस की इमेज डिस्टेंस अब देखिए ऑटल दरपड में image formation आप लोगों ने पढ़ाए कन्केव मिरर में image formation पढ़ाए उसमें six condition होती थी और हमने देखा है कि पांच की पांचों condition में image इधर बनता है और नीचे ही बनता है क्यों एक condition ऐसी होती जब image इधर बनता है और virtual बनता है क्योंब एक condition थी वह condition कौन से थी जब object focus और pole के बीच में रखाओ यानि कि जब image इधर बनेगा तो वो कहें में लिया जाएगा माइनस में लिये जाएगा जब image इधर आएगा इधर बनेगा यानि 5 की 5 कंडिशन में तो माइनस में लिया जाएगा और जब इधर बनेगा यानि की कैसा virtual बनेगा तो कहें में लिया जाएगा इमेज डिस्टेंस दो में लिया जाएगी दो प्रकार से होगी कौन-कौन सी अगर वर्चुल बन रहा है तो धनात्मक या इसको हम दूसरी भाद सामें अगर V प्लस में आया है अगर वी वस्ट की प्रद्विम की दूरी प्रद्विम की दूरी को व से इंडिकेट करते हैं और वस्त की दूरी को यू से इंडिकेट करते हैं वस्त की दूरी को कहीं से इंडिकेट करते हैं वस्त की दूरी को यू से इंडिकेट करते हैं अगर प्रद्विम आभासी बन रहा है अगर प्रद्विम कैसा बन रहा है आभासी तो धनात्मक होगा अगर प्रद्विम आभासी बन रहा है तो धनात्मक होगा अगर वास्ट्विक बन रहा है तो लिडात्मक होगा यानि कि ओतल दरपड में फोकस दूरी काहे में होती है माइनस में अगर प्रद्विम की दूरी काहे में होती है प्रद्विम की दूरी के लिए दो कंडिसन है कौन कौन सी जब प्रद्विम आभासी बनेगा तो प्लस में बनेगा जब प्रद्विम वास्ट्विक बनेगा तो माइनस में बनेगा यह अगर प्रद्विम वास्ट्विक बनेगा उत्तल दरपड़ के लिए ऐसा हमारा उत्तल दरपड़ बन जाएगा यह हमने अंदर की और पैंट कर दिया यह हमारा कनवेक्स मिलर यह यहाँ पे पोल है यहाँ पे अबजेक्ट रखा होगा A-B और उत्तल दरपड़ में हमने बताया फोकस दूरी इधर होती है वक्रताति जब ही इधर होती है या सेंटर ओफ करवेचर वक्ता केन भी इधर होता है तो इसमें भी सेम एज जो दूरी पोल की ओर ना पी जाएंगी वो प्लस में जो दूरी दूर से दूर ना पी जाएंगी दूर से दूर ना पी जाएंगी वो मा माइनस में उपर की ओर काहे में प्लस में नीचे की ओर माइनस में ध्रू की तरफ ध्रू की तरफ यानि ध्रू की दिसा में और ध्रू से दूर और कौन सा ध्रू से दूर यानि कि जब हम द्रू से विपरीद दिसा में आएंगे तो माइनस में द्रू की दिसा में जाएंगे तो प्लस में अब देखिए द्रू से इधर आने पे हमको अबजेक्ट मिल रहा है यानि कि उत्तल दरपड में ऑबजेक्ट की दूरी हम काहे में लेंगे माइनस में लेंग और हमने देखा है प्रद्विम बनने में उत्तल दरपड में प्रद्विम बनने में देखा है कि दोनों कंडिशन में प्रद्विम इधर ही बन रहा है प्रद्विम इधर बनेगा तो काहे में बनेगा प्लस में बनेगा यानि उत्तल दरपड में उत्तल दरपड में सब चीज काहे में होती है प्लस में होती है केवल वस्तु की दूरी माइनस में होती है वस्तु की दूरी को काहे से इंडिकेट करते हैं यू से इसमाल यू से वस्तु की दूरी को काहे से इंडिकेट करते हैं U से वस्तु की दूरी काहे में होगी माइनस में होगी फोकस दूरी काहे में होगी प्लस में होगी फोकस दूरी प्लस में होगी वकृता त्रिज्य काहे में होगी वो भी प्लस में होगी वकृता त्रिज्य काहे में होगी प्लस में होगी वक्रिता दूरी या वक्रिता तृज्या वक्रिता तृज्या कर दो वक्रिता तृज्या काहे में होगी प्लस में होगी और क्या बचा और बचा हमारा प्रद्विम काहे में होगा प्लस में होगा क्योंकि इसमें वास्ट्विक प्रद्विम बनता ही नहीं है केवल आभासी प्रद्विम बनता है तो आभासी प्रद्विम हमेशा प्लस में बनेगा प्लस में बनेगा जो दूरी उपर की और ना पी जाती है वो प्लस में जो दूरी प्रिंस्पल एक्सिस से नीचे की ना पी जाती मतलब प्रिंस्पल एक्सिस से उपर तो प्लस में प्रिंस्पल एक्सिस से नीचे तो माइनस में और फिर पूल की तरफ जा रहे हैं पूल के पास जा रहे हैं तो प्लस में पूल से दूर जा रहे हैं तो माइनस में और उतल दरपड हो या उतल दरपड दोनों में वस्त कहां पर होती है पूल से दूर ही होती है य वक्त्रतिज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज् तो वो प्लस में बनेगा प्लस माइनस की बात समझ में आ गई इसमें आप कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए इसका यूज निमेरिकल में बहुत है इसका यूज निमेरिकल में बहुत है पूरे निमेरिकल इसी से सौल होंगे जिस बच्चे ने प्लस माइनस की गलती कर दी उसक लगाया हो सब कुछ सही हो लेकिन अगर आपने छोटी सी माइनस प्लस की गलती कर दी तो पूरा सवाल गलत हो जाएगा तो इसको बहुत ध्यान से और अच्छे से समझ लेना है अगर आपको कुछ नहीं समझ में आया या किसी चीज में कोई कनफ्यूजन है तो आप उसको कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं या एंस्टाग्राम और इंस्टाग्राम की आइडी च्रिप्सन में दी गई है उसको आप उसको आप फॉलो करके उसमें भी बता सकते हैं दरपढ़ सूत्र क्या होता है? मिरर फॉर्मूला दरपढ़ सूत्र इसे हम दरपढ़ सूत्र ही बोलते हैं दरपढ़ सूत्र या दरपढ़ सूत्र को हम लोग और भी एक चीज़ कहते हैं वो अभी बता रहे हैं क्या कहते हैं दरपढ़ सूत्र क्या होता है पहली बात तो? दरपढ़ सूत्र होता है साथ आप लोग को ये आता भी हो ना आता हो तो देख लेना है वन अपान एफ बराबर बन अपान यू यह क्या है हमारा यह दरपड़सूत्र है इसे ही हम लोग बोलते हैं आफ वी यू में संबंद है इसे हम क्या बोलते है या तो आप से कह देगा दरपड सूत्र क्या है बताइए या फिर कह देगा F V और U में संबंद लिखिए relation between relation in relation in F V and U F V और U में क्या relation होता है तो बेटा देखो यहां पर एफ हमने क्या बताया था F क्या है वी क्या है यू क्या है अभी बताया था आपको एफ क्या है एफ है हमारा focal length एफ क्या है focal length है वी क्या है इसमाल वी वी क्या है image distance है image distance है एफ क्या है एफ focus दूरी है एफ कॉन से दूरी है focus दूरी एफ क्या है f focus दूरी है और वी क्या है प्रतिबिम्ब की दूरी प्रतिबिम्ब की दूरी प्रतिबिम्ब की दूरी और यू क्या है? अब्जेक्ट डिस्टेंस या वस्तु की दूरी वस्तु की दूरी एफ तो सभी को याद रहता है कि एफ फोकस दूरी है बच्चे कन्फ्यूज होते हैं वी और यू में वी और यू में कन्फ्यूज होते हैं कि वी क्या है और यू क्या है तो बेटा देखो यहां पर वस्तु है वस्तु में वा आ रहा है और यू मतलब भी वा होता है वा को ही यू लिखते हैं इंगलिस में वा को ही यू लिखते हैं तो वस्तु याने की यू और प्रद्विम आने की वी वस्तु हमने याद कर लिया तो प्रद्विम वाला आटोमेटिक याद हो जाएगा वस्तु में वी वा है और यू भी है वा यू या वा यू कह दो ठीक है तो वस्तु की दूरी क्या है यू है बच्चे वी और यू में बहुत कन्फ्यूज रहते हैं अधिकतर बच्चे ये कन्फ्यूज रहते हैं कि वी वस्तु की दूरी है कि यू वस्तु की दूरी है तो वस्तु की दूरी क्या है यू कैसे जानेंगे वस्तु में वा है औ करने में करते हैं और यह जो फर्मूला दिया ओर यश्पल से आपको समझा है कि प्लस माइनस माइनस में और वकतातिज्ज backup had in – प्रद्विम की दूरी प्लस में होगी या माइनस में होगी तो यह फॉर्मूला विध सिंबल यूज किया जाता और सिंबल कैसे लगाई गए है यह पही मैंने आपको बताङ मेंगनिफिकेशन मेंगनिफिकेशन को हिंदी में बोलते हैं आवर्धन आवर्धन किसे बोलते हैं देखिए प्रतिबिम्ब की लंबाई तथा वस्तु की लंबाई प्रतिबिम्ब की लंबाई अवस्तु की लंबाई के अनुपात को अनुपात को आवर्धन बोलते हैं आवर्धन कहते हैं आवर्धन कोई आवर्धन चमता भी कहते हैं आवर्धन कोई क्या बोलते हैं आवर्धन चमता इसे काहे से इंडिकेट करते हैं इसे M से प्रदर्शित करते हैं इसे m से प्रदर्शित करते हैं इसे का है से प्रदर्शित करते हैं m से प्रदर्शित करते हैं यानि कि m बराबर i upon o i क्या है image है और o क्या है object है i क्या है image है और o क्या है object है यानि कि प्रद्विम की दूरी और वस्तु की दूरी बाकि image और object लिखा नहीं जाता है लिखा i upon o ही जाता है यानि आवर्दन सम्तक formula क्या बनेगा m बराबर i upon o इसे ही लिखा जाता है कहीं कहीं पे m बराबर माइनस का वी अपान यू वी क्या है वी प्रद्विम की दूरी है यू वस्त की दूरी है बिटा देखो दूरी और लंबाई में एक अंतर जैसे हम यह अबजेक्ट रखें यह हमारा मारकर है यह मारकर कहीं पर यह रखा हुआ तो यह जो इसकी है तो यानि इसकी लंबाई और जो इसका प्रद्विम बनेगा उसकी लंबाई लंबाई के अनपात को आवर्धन चमता कहते हैं और दूसरे चीज़ इनके दूरी यानि कि यहां पर अगर दरपड रखा हुआ है यहां पर मिरर रखा हुआ है तो इससे कितनी दूरी पर वस और इस मारकर की दरपड से दूरी कितनी है यह हमारा प्रद्विम या बस्तु की दूरी हो गई तो दूरी और लंबाई में कनफ्यूज नहीं होना है M बराबर I upon O भी होता है M बराबर minus V upon U भी होता है प्रद्विम की लंबाई तथा वस्तु की लंबाई के अनपात को आवर्धन चमता कहते हैं प्रद्विम की दूरी तथा वस्तु की दूरी के अनपात के रिडात्मक मान को आवर्धन चमता कहते हैं अब हम दूरी लेते हैं तो उसको रिडात्मक में ले लेते हैं तब आवर्धन चमता रिडात्मक में रहती है और इसे ही अगर इंग्लिस में कहना हूं तो क्या कहेंगे अब बीड समस्जाओ टिरेते हैं तो क्या कहीं है तो क्या हूं इस आटा इ vrijाजर किया अनुपात् direction